नमस्कार साथ को एक बार पुने, एक नई चर्चा में हम आपके समख्चु भस्तित हें, आज हम लोग आज्ग्या चक्र पे जो प्रकास होता, जो प्रकास का ध्यान करते हैं, उसके विशे में थोड़ी विशाद चर्चा करेंगे, इस चक्र को घुरू चक्र कहते हैं, यह च चक्र जो है दो कमल दलवाला चक्र की रूप में मौझूद है उस पर सुच मुष्वरूप सदाश्य विराजमान है आज्ञाचक्र पर अगर आप काम करते हैं अगर आज्ञाचक्र आपका एक्टिव होता है तो क्या सिद्धिया मिलेंगी इसके विशे में जो दो प्रमुक् अश्टिद्धिया जैसे आप सब को पता है अड़िमा अगरिमा लग्मा प्रावत प्राकम इसित व्वाशित तो यह जो सिद्धियां है यह सब आज्ञाचक्र पर ध्यान करने से शुलवता से मुल जाती है इस चक्र के खुलने पर प्राप्त हो जाती है यह से तो संसार मे जितनी भी सक्तियां कहते हैं वो सारी शक्तिया अग्या चक्र के ही आधी में चाहे वो प्राप्त हो या अप्राप्त हो सारी सक्तियां जो है अग्या चक्र के ही आधी में इसलिए आग्या चक्र पर बहुत ज्यादा मेहनत करना चाहिए आग्या चक्र आपका एक्टिव हो तो आपका जीवन स्वर्ग में बन जाएगा आप कहीं बरहें को तो आपमेशा सवर्ग की अनभूरति करोगी। चाहे लिए कि प्हेर्वा में रहूगे व tus 좌 बीक्र तो ध्यान इस सुरीर में सबसे पहले कहां से प्रारम करें। ध्यान योग Sugност vorkodra और आग्या चक्र पर ध्यान करें करका तनी Leah um मद्याद में tuition आग्या करों सबीने के आग्या और देखने के वाथ हैं , यहां पर कंडलनी प्रकास और है सुगंता होती है सबसे पहले यह चक्र active हो सकता है, सातों चक्र में अगर सबसे जल्दी कोई चक्र active हो सकता है, तो कहते हैं, आग्या चक्र इतना महत्वपूर है, कहते हैं, यहां पर इडा, पिंगला, सुस्मुना का मध्य है, यानि कि तीनों नाडियों का संगम यहीं से है, जैसे आप सब को पता है कि बाई नाक जो है जो बाई नाक छिदर है जो उससे हवा चलती है उसे इडा कहते हैं उसे चंदस्वर भी कहते हैं इसके देवता चंद्रमा है इसे सीतल स्वर भी कहते हैं इसके गंगा की धारा भी कहा जाता है इस चंद्र स्वर का अगर चल रहे त क्षिछा होता है जो प्रकास होता हो ए साफ सुत्रा दिखाई देता है दाहिए नाग जो हवा चलती है उसे पिंगला कहते है सूरे सब्दूर काहते है ध्यान साधारन लगता है क्योंकि प्रकास्म पर लालिमा सब्दी करते हैं त्रेक हर Its दोनों स्वर सम रहने पर अगर दोनों स्वर चल रहे हैं तो यह ध्यान की उत्तम समय है ध्यान लगाने के लिए पूजा करने के लिए कोई लाव अट्रक्सन ये सब जो भी सिध्धान थे लागू करने के लिए दोनों स्वर चलते हैं अच्छा रहता है इसलिए ध्यान जो ध्यानी होते जो योगी होते हैं प्राणायाम के द्वारा स्वर को वदलते रहते हैं दोनों स्वर को सम करने की कोशिस करते हैं और जो सुस्मना नाड़ी है जब दोनों स्वर चलने लगते हैं तो सुस्मना नाड़ी कहते हैं इसी को स्वती का संगम यानि की आपकी भृकुटि पर आपके आग्या-čक्र पर हैं, जलदी प्रकास कैसे देख सकते हूं हर एक साधक चाहता है को इसको प्रकास का सुरोप दिखाई दी आग्या-चक्र पर ध्यान करने पड़ेगा त्राटक करना पड़ेगा बिंदू स्वाधना करनी पड़ेगी और आपको अपने आखों की रोसनी को बढ़ाना पड़ेगा उसके लिए आपको दोनों आखों के पुतलियों को नाग के पास ला करकि अपना पूरा ध्यान आग्या चक्र पर या नाग के थे हां कुछ रावधानियां हैं कि आँख तबा करकर के बहुत ज्यादा द्थ पंद्रा में करना है एक दो मिनिट करने के बाद छोड़ देना है आराम करना है फिर करना है इस किरिया को 30 मिनिट तक दीरे धिरे किया जा सकता एक साथ कर दो दुट करके पहले आप अपने नासिका का गर्भाग पर और आग्या चक पर मन को मत लाइए, कुछ दिन मन को गती को चलने दीजे, धीरे-धीरे मन को स्वास पर लाइए, फिर धीरे-धीरे मन को अपने ना का गर्भाग पर लाइए, फिर मन को अपने भरिकुटी पर लाइए, धीरे-धी बीधा से प्रतदिन एगर आप करोंगे तो बहुत ज़ली प्रकास दिखाए देने लगेगा जिसका ब्रह्मछर्य अच्छा हो स्वास्थत अच्छा हो तो इसके सरी में कंपन होता है इससे घबराना नहीं है कमपन का मतलब होता कि आप जो साधना उस ही दिशा में चल रहे हैं बस इस समय आपको ब्रह्मचर पर विश्यर चोग देना है जैसे आपका कमपन हो देखोगे कि आप दो महीने के अंदर अगर आप लगातार दो घंटा ध्यान करते हैं ये घंटा दो घंटा ध्यान करते हैं दो महीने के अंदर आपका आग्या चक्र बिल्कुल असपस्ट तोर पर खुल जाएगा आपको परमानंद की प्राप्ति होगी क्योंकि इस चक्र के खुलने के बाद हंसरीर से लगा चुट जाता है और विक्ति परम हंस यानि परमात्मा के सरीर के अनुशार परम हंसरूपी सरीर को प्राप्त कर लेता है जो ब्रह्म का सरूप होता है यानि वह ब्रह्म का साप्छाद कार कर लेता है इसलिए आग्या चक्र पर विशेश ध्यान देने की जिरूत है हमको विश्वास है यह दिव्य चर्च आपको पसंद आई होगी पसंद आई होगी किर्पया कमेंट करके आवस्च बताईएगा बहुत बहुत धन्यवाद